गुड इवनिंग फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल त्यागराज में। मैं Sanjeev कुमार एक बार फिर एक हिस्ट्री और पॉलिटी के टॉपिक को इंटर रिलेट करने के लिए एक बेहतरीन सा मुद्दा लेकर आया हूं। आप समझें कि आपकी ओल्ड नॉलेज और न्यू नॉलेज को किस तरीके से मैं इंटर रिलेट करता हूं और दो सब्जेक्ट जो हैं उनका कॉम्बिनेशन या समावेशन किस तरीके से किया जाता है। देखिए, मैं पहले आपकी ओल्ड नॉलेज की बात करता हूं। आप निश्चित तौर पर ये जानते हैं, देखिए ये इधर हिस्ट्री का पोर्शन है और ये ज्योग्राफी के बारे, पॉलिटी के बारे में मैंने डिस्कस किया है। अब देखिए, एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछता है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर, तो रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव बंगाल के पहले गवर्नर रहे, सबसे पहले 1757 से 1760 तक और फिर सेकंड टाइम फिर आए 1765 से 1767 तक। ये आप जानते हैं, ओल्ड नॉलेज है। बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल, इस बार मैं गवर्नर जनरल की बात कर रहा हूं, तो वारेन हेस्टिंग 1773 से 1785, मैं इसकी भी बात करूंगा दोबारा। इसके बाद भारत के प्रथम गवर्नर जनरल, लेकिन भारत के, यहाँ बंगाल के हैं, यहाँ बंगाल के सिर्फ गवर्नर हैं, ये बंगाल के गवर्नर जनरल हैं। ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की बात करता है तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक, जो 1828 से 1835 तक रहे। इसके बाद स्वतंत्र भारत, अब देश आजाद हो चुका, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल तो लॉर्ड माउंटबेटन 15 अगस्त 1947 से 21 जून 1948 तक रहे। लेकिन अगर मैं स्वतंत्र भारत की बात करूं और प्रथम की बात करूं और भारतीय गवर्नर जनरल की बात करूं तो देखिए ये भी प्रथम भा-, स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल है, ये भी स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल है, लेकिन ये भारतीय गवर्नर जनरल है। इसका, इनका नाम जो था सी राजगोपालाचारी था। ये 21 जून 1948 से 26 जनवरी 1950 तक रहे। ये सारा जो सब्जेक्ट है ये आप हिस्ट्री में देखते हैं और हिस्ट्री के अकॉर्डिंग आपने ये चीज़ें जान रखी हैं। तो मैं इसे हिस्ट्री बोल रहा हूँ और साथ-साथ मैं बोल रहा हूँ कि ये ओल्ड नॉलेज है, पुरानी जानकारी है। इसके साथ एक नई जानकारी आप ऐड करें और समझें। जब बंगाल के प्रथम गवर्नर बनाए गए रॉबर्ट क्लाइव, उससे थोड़े दिन पहले प्लासी का युद्ध लड़ा गया था 23 जून 1757 में। इस युद्ध में इस कमांडर की बहुत अहम भूमिका रही थी। यह भी क्वेश्चन आता है कि किस गवर्नर को आसमान से उतरा हुआ गवर्नर कहा जाता है या स्वर्ग से उतरा हुआ गवर्नर कहा जाता है, तो रॉबर्ट क्लाइव, ये पूछा गया क्वेश्चन है। इसके बाद आप ये समझें, हम जानते हैं कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग थे, लेकिन किस एक्ट से थे, तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत यह प्रावधान किया गया कि जो इस समय बंगाल का गवर्नर है उसका पद गवर्नर से बढ़ाकर गवर्नर जनरल कर दिया जाए। तो प्रावधान इधर है, समझे आप, ये ये आज की डेट में इतिहास है, ये पॉलिटी थी, ये ये प्रावधान पॉलिटिकल जो ब्रिटिश ब्रिटिश संसद से महारानी के हस्ताक्षर के बाद जो भारत पहुंच रहे थे, ये भी प्रावधान थे, इनके अकॉर्डिंग इनका इंप्लीमेंट हो रहा था। इंप्लीमेंट मतलब ये लागू हो रहे थे, लेकिन प्रावधान तो ये थे। तो आप ये ध्यान रखें कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग बने, लेकिन 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से ये पॉलिटी है जो हिस्ट्री के साथ इंटर रिलेट कर रही है। आगे फिर मैं बात करता हूं कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल के बाद भारत के प्रथम गवर्नर जनरल निश्चित तौर पर लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा कि इनका टाइम पीरियड 1828 से 1835 है और इसी टाइम पीरियड के बीच में एक एक्ट पारित किया गया जिसका नाम है 1833 का चार्टर एक्ट, और इस चार्टर एक्ट के तहत ये प्रावधान किया गया। तो ये ध्यान रखिएगा, जैसे ये भी हम देखते हैं इसी के टाइम पीरियड पर हम ये देखते हैं कि रेगुलेटिंग एक्ट तभी पारित होकर आया था। इसके बाद ये थोड़ी सी बात और है कि जब देश आज़ाद होने लगा तो उससे थोड़ा पहले लॉर्ड माउंटबेटन, आपने माउंटबेटन योजना पढ़ी होगी, 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस, ये डेट ssc सीपीओ में पूछी भी गई है। तो उस समय भारत को दो राज्यों या दो राष्ट्रों में विभाजित कर दिया गया। इस दौरान 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 21 जून 1948 तक भारत के स्वतंत्र भारत के, इस बार भारत में स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे, लेकिन यह प्रावधान उन्नीस सौ सैंतालीस के भारतीय स्वतंत्रता या भारत स्वतंत्रता अधिनियम के तहत यह किया गया। यह भी पॉलिटिकल फैक्ट है, इसे आप हिस्ट्री के साथ रिलेट करें। आपकी जानकारी के लिए यह भी बता दूं कि पाकिस्तान ने इस पद को कंटिन्यू नहीं किया था, मोहम्मद अली जिन्ना ने इस चीज़ से इनकार कर दिया था, ये भारत में ही रहे 1948 में। इसके बाद 21 जून 1948 से लेकर 26 जनवरी 1950 जब भारत का संविधान पूरी तरह लागू हुआ, तब तक भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल राजगोपालाचारी रहे। लेकिन यह हिस्ट्री का पोर्शन है, अगर मैं पॉलिटी की बात करूं तो 26 जनवरी 1950 को जब भारतीय संविधान को पूरी तरह लागू कर दिया गया तो इसमें यह प्रावधान किया गया कि हम अपने इस भारतीय संविधान के माध्यम से गवर्नर जनरल के पद को समाप्त करते हैं तथा इसके स्थान पर हम राष्ट्रपति का पद सर्जित करते हैं। 26 जनवरी 1950 को भारत के बिहार राज्य में जन्मे पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को शपथ दिलाई गई और इसी दिन भारत एक गणतंत्र बना, तो ये बात इस बार कई बार मैं देखता हूँ कि मीडिया वाले बच्चों से पूछते रहते हैं कि हम 26 जनवरी क्यों मनाते हैं, बार-बार पूछते रहते हैं कि ऐसा क्या है कि गणतंत्र भारत को कहा गया। तो आप बहुत नपी तुली लैंग्वेज में आंसर दें और कहें कि गणतंत्र उस राष्ट्र को कहा जाता है जिस राष्ट्र के प्रमुख का पद वंशानुगत ना हो बल्कि उसका निर्वाचन हो। भारत एक गणतंत्र राष्ट्र बना 26 जनवरी 1950 को, और इसके गणतंत्र बनने का जो आधार है वो ये है कि यहाँ का राष्ट्रीय अध्यक्ष अर्थात राष्ट्रपति का पद वंशानुगत नहीं है बल्कि उसका चुनाव होता है। Thank you so much.